श्री सदगुरु महाराज की जय। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का प्रवचन। सबद खोजि मन बस करे, सहज योग है यही। समवेत समादरणीय सज्जन वृंद तथा आदरणीय माताओं तथा भक्तिमती बहनों, यह वेदांत सत्संग भवन है। इसमें योग का भी संयोग किया गया है। वेदांत के साथ यदि योग का संयोग हो तो लोग निरोग न हो, इसमें संशय का स्थान कहाँ है। और तभी हमारा यह मन जो कुमन बना है सुमन बनेगा, और सुमन हो, प्रभु चरणों में समर्पित हो, अमन हो, फिर तो अमन चैन की वंशी बजेगी। श्री शिवनारायण बाबू झुनझुनवाला ने मंगलाचरण में तमसो माँ ज्योतिर्गमय, अस्तो माँ सदगमय और मृत्योर्मा अमृतगमय की बातें कही, बड़ी अच्छी लगी। वेदांत सत्संग का यह चतुर्थ वार्षिक अधिवेशन है। यह चतुर्थ शब्द किस ओर इंगित करता है? चतुर्थ के संबंध में गोस्वामी जी के शब्दों में सुनिए। उन्होंने विनय पत्रिका में लिखा है, चौथ चारी पड़ी हरहु बुद्धि मन चित्त अहंकार, विमल विचार परम पद निज सुख सहज उदार। अर्थात मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार, इन चारों को छोड़ दो तो पवित्र विचार, मोक्ष और आत्मानंद का स्वाभाविक उदार सुख प्राप्त होगा। कहने का तात्पर्य यह है कि चौथी अवस्था में जाने के लिए यह चौथा वार्षिक समारोह संकेत कर रहा है। इस चौथी अवस्था में हम जाएंगे कैसे? इस संबंध में गोस्वामी जी क्या कहते हैं, सुनिए। तीन अवस्था तजहु भजहु भगवंत, मन क्रम वचन अगोचर, व्यापक व्याप्य अनंत। अर्थात जागृत, स्वप्न और सुषुप्ति, इन तीनों अवस्थाओं को छोड़कर भगवान का भजन करो। भगवान मन, कर्म और वचन को प्रत्यक्ष नहीं होने वाले व्यापक, व्याप्य और अनंत स्वरूपी हैं। जागृत, स्वप्न और सुषुप्ति, इन तीनों अवस्थाओं में हम प्रतिदिन आते जाते ही रहते हैं। इन तीन अवस्थाओं को जब तक हम पार नहीं करेंगे, चौथी अवस्था में नहीं जा सकेंगे। तब तक तमसो मा ज्योतिर्गमय नहीं होगा, अस्तो मा सदगमय नहीं होगा और न मृत्योर्मा अमृतगमय ही होगा। ऋषियों ने कितनी क्रमबद्धता से हमारे सामने ये तीनों बातें रखी हैं। तमसो मा ज्योतिर्गमय, अस्तो मा सद्गमय, मृत्योर्मा अमृतगमय। जरा ध्यान दीजिए, एक ओर तम, असत और मृत्यु है और दूसरी ओर उसका उल्टा ज्योति, सत और अमृत है। जब तक हम तम में रहेंगे तब तक असत में और मृत्यु मुख में रहेंगे, और जिस दिन हम तम से ज्योति में जाएंगे उस दिन हम असत से सत में चले जाएंगे, और उसी दिन हम मृत्यु के मुख से छूटकर अमृतत्व का लाभ करेंगे। यह कैसे होगा? यह तब तक संभव नहीं जब तक कि हम तीन अवस्थाओं से छूटकर चौथी अवस्था में न चले जाएं। बिना यौगिक साधना के हम चौथी अवस्था में नहीं जा सकते। वेदांत ज्ञान क्या बतलाता है? वेद और अंत से वेदांत शब्द बना है। वेद कहते हैं ज्ञान को। वेदांत शब्द का अर्थ होता है ज्ञान का अंत। ज्ञान का अंत कहाँ होता है तथा उसका आरंभ कहाँ से होता है? ज्ञानियों ने ज्ञान को चार भागों में विभक्त किया है: श्रवण, मनन, निधिध्यासन और अनुभव। ज्ञान की परिसमाप्ति होती है अनुभव में। आरंभ है श्रवण से, चाहे श्रवण कीजिए या अध्ययन। प्राचीन काल में लोग श्रवण करके अपने स्मृति पटल पर अटल कर रख लेते थे, इसलिए वेद का पूर्व नाम श्रुति है। कालांतर में लोगों का मस्तिष्क कमजोर हुआ, दुर्बलता आई, उस ज्ञान को अक्षरों में बांधकर पुस्तक का रूप दिया गया, तब उसकी संज्ञा वेद की हुई। हम जो कुछ सुने या अध्ययन करें, उसका मनन करें, उसको आचरण में उतारें। एक राजा के दरबार में कोई कलाकार तीन मूर्तियां लेकर आया। राजा ने पूछा, तीनों मूर्तियों की क्या-क्या कीमत है? कलाकार ने उत्तर दिया, इस पहली मूर्ति की कीमत कोई दे नहीं सकता, यह अनमोल है। दूसरी मूर्ति की कीमत एक कौड़ी है और तीसरी मूर्ति अनमोल है, अर्थात इसकी कुछ भी कीमत नहीं है।
राजा ने मूर्तियों को अच्छी तरह देखा भाला, किंतु उसकी समझ में बात नहीं आई। राजा ने मंत्री को बुलाकर उन मूर्तियों को दिखलाते हुए पूछा, इन तीनों मूर्तियों की कीमत तीन तरह की क्यों है? मंत्री ने द्रव्य की दृष्टि से देखा, तीनों का द्रव्य एक था। वजन की दृष्टि से देखने पर तीनों के वजन एक से थे। कला की दृष्टि से देखने पर तीनों की कला एक सी थी। मंत्री भी घबराया, सोचने लगा, तीनों के द्रव्यों में उन्नीस बीस होता अथवा तीनों के वजन में उन्नीस बीस होता अथवा बनावट में उन्नीस बीस होता तो मूल्य में उन्नीस बीस होता, किंतु तीनों मूर्तियां सब प्रकार से समान होने पर भी मूल्य में अंतर क्यों? आखिर मंत्री तो मंत्री ही होते हैं। मंत्री की मंत्रणा से राजा राज्य चलाते हैं। मंत्री के मस्तिष्क में एक विचार आया। उसने हाथ में एक सीकी लेकर पहली मूर्ति के एक कान में डाली। वह सीकी मूर्ति के कान से जाकर हृदय तक पहुंच गई। दूसरी मूर्ति के कान में जब सीकी डाली तो वह सीकी उस मूर्ति के मुंह से निकल गई। तीसरी मूर्ति के एक कान में जब सीकी डाली गई तो वह सीकी मूर्ति के दूसरे कान से निकल गई। मंत्री ने कहा, राजन, तीनों मूर्तियों की कीमत सही सही है, अर्थात एक आदमी ऐसा होता है कि वह जो कुछ कान से सुनता है उसको हृदयंगम करता है, यानी अपने आचरण में उतारता है, उसकी कीमत कौन दे सकता है। दूसरे प्रकार का व्यक्ति ऐसा होता है कि वह जो कुछ सुनता है उसको याद रखता है और समय आने पर मुंह से कुछ कहता भी है, उसकी कीमत एक कौड़ी है। लेकिन जो एक कान से सुनता है और दूसरे कान से निकाल देता है उसकी क्या कीमत होगी, अर्थात कुछ भी नहीं। वेदांत ज्ञान बतलाता है कि श्रवण से जो ज्ञान हो उसका मनन करो। श्रवण मनन से निर्णित ज्ञान को अपने आचरण में उतारो, अभ्यास में लाओ। अभ्यासी अभ्यास करते करते स्नेह स्नेह उसमें अभ्यस्त हो जाता है और निधिध्यासन के अंत में अनुभव ज्ञान होता है। जैसे आत्मा के संबंध में हम सुनते हैं कि वह अजर है, अमर है, अविनाशी है, निर्विकार है आदि। श्रवण के पश्चात उस पर हम मनन करें।
मननोपरांत उस आत्मा का साक्षात्कार कैसे होगा, इसके लिए हम साधना करें।
मननोपरांत आत्मा का साक्षात्कार कैसे होगा, इसके लिए हम साधना करें।
यही साधना है निधिध्यासन।
यही साधना है निधिध्यासन।
और साधना करके जब हम आत्म साक्षात्कार कर लेते हैं, वह होता है अनुभव।
और साधना करके जब हम आत्म साक्षात्कार कर लेते हैं, वह होता है अनुभव।
यही है अनुभव ज्ञान।
यही है अनुभव ज्ञान।
अनु का अर्थ होता है पीछे, भव का अर्थ होता है उत्पन्न।
अनु का अर्थ होता है पीछे, भव का अर्थ होता है उत्पन्न।
अनुभव ज्ञान उसको कहते हैं जो सबसे पीछे उत्पन्न होता है, उसके पीछे,
अनुभव ज्ञान उसको कहते हैं जो सबसे पीछे उत्पन्न होता है, उसके पीछे,
उसके बाद और कोई ज्ञान बाकी नहीं रह जाता।
उसके बाद और कोई ज्ञान बाकी नहीं रह जाता।
संत सुंदरदास जी महाराज ने इन चारों प्रकार के ज्ञान की व्याख्या इस भांति की है।
संत सुंदरदास जी महाराज ने इन चारों प्रकार के ज्ञान की व्याख्या इस भांति की है।
भोजन को नाम सुनी मन में मुदित भयो, मुख में न पड़े जो लो मेलिए न ग्रास है।
भोजन को नाम सुनी मन में मुदित भयो, मुख में न पड़े जो लो मेलिए न ग्रास है।
सकल सामग्री आनी पाक को करन लाग्यो, मनन करत कब जिम हूँ यह आस है।
सकल सामग्री आनी पाक करन लाग्यो, मनन करत कब हूँ यह आस है।
रसोई भयो है भोजन करन लाग्यो, मुख में मेलत जाई सोई निधिध्यास है।
रसोई भयो है भोजन करन लाग्यो, मुख में मेलत जाई सोई निधिध्यास है।
भोजन संपूर्ण भयो तृप्त भयो है मन, सुंदर साक्षात्कार अनुभव प्रकाश है।
भोजन संपूर्ण भयो तृप्त भयो है मन, सुंदर साक्षात्कार अनुभव प्रकाश है।
उदाहरणार्थ सुना कि भोजन करने से पेट भरता है, बल बढ़ता है और तृप्ति होती है, किंतु केवल सुनने से ही न तो पेट भरता है, न बल बढ़ता है और न तृप्ति होती है।
उदाहरणार्थ सुना कि भोजन करने से पेट भरता है, बल बढ़ता है और तृप्ति होती है, किंतु केवल सुनने से ही न तो पेट भरता है, न बल बढ़ता है और न तृप्ति होती है।
भोजन की विशेषता सुनने से मन में प्रसन्नता तो हुई, लेकिन जब तक मुंह में कौर नहीं जाए, एक ग्रास भी भोजन नहीं किया जाए, तब तक उसका कुछ परिणाम नहीं निकलता।
भोजन की विशेषता सुनने से मन में प्रसन्नता तो हुई, लेकिन जब तक मुंह में कौर नहीं जाए, एक ग्रास भी भोजन नहीं किया जाए, तब तक उसका कुछ परिणाम नहीं निकलता।
जब आटा, चावल, दाल, घृत, नमक, तेल, हल्दी, मिर्च, मसाला आदि लाकर रसोई बनाने लगते हैं और जब तक रसोई बनकर तैयार नहीं हो जाती तब तक मनन करते रहते हैं कि रसोई बनेगी तब भोजन करेंगे।
जब आटा, चावल, दाल, घृत, नमक, तेल, हल्दी, मिर्च, मसाला आदि लाकर रसोई बनाने लगते हैं और जब तक रसोई बनकर तैयार नहीं हो जाती तब तक मनन करते रहते हैं कि रसोई बनेगी तब भोजन करेंगे।
जब रसोई बनकर तैयार हो गई तब मुंह में एक एक कौर डालने लग गए।
जब रसोई बनकर तैयार हो गई तब मुंह में एक एक कौर डालने लग गए।
चावल डाला कैसा स्वाद होता है, दाल डाली कैसा स्वाद होता है, सब्जी डाली कैसा स्वाद होता है।
चावल डाला कैसा स्वाद होता है, दाल डाली कैसा स्वाद होता है, सब्जी डाली कैसा स्वाद होता है।
एक एक ग्रास करके खाते गए, स्वाद मिलता गया।
एक एक ग्रास करके खाते गए, स्वाद मिलता गया।
जैसे जैसे भोजन करते गए वैसे वैसे मालूम होता गया।
जैसे जैसे भोजन करते गए वैसे वैसे मालूम होता गया।
अब एक चौथाई पेट भरा, अब आधा पेट भरा, अब तीन चौथाई हुआ और अब पूर्ण हो गया।
अब एक चौथाई पेट भरा, अब आधा पेट भरा, अब तीन चौथाई हुआ और अब पूर्ण हो गया।
अब नहीं चाहिए।
अब नहीं चाहिए।
जब तक भोजन करते हैं पूर्ण नहीं होता है, तब तक के ज्ञान को निधिध्यास ज्ञान कहते हैं।
जब तक भोजन करते हैं पूर्ण नहीं होता है, तब तक के ज्ञान को निधिध्यास ज्ञान कहते हैं।
इसी भांति साधना कर रहे हैं, प्रगति हो रही है, आगे बढ़ रहे हैं।
इसी भांति साधना कर रहे हैं, प्रगति हो रही है, आगे बढ़ रहे हैं।
तीन अवस्थाओं को पार करके चौथी अवस्था में जा रहे हैं।
तीन अवस्थाओं को पार करके चौथी अवस्था में जा रहे हैं।
चौथी अवस्था का बहुत लंबा क्षेत्र है, उसमें हम क्रमशः आगे बढ़ते चले जा रहे हैं।
चौथी अवस्था का बहुत लंबा क्षेत्र है, उसमें हम क्रमशः आगे बढ़ते चले जा रहे हैं।
उस मार्ग के दृश्य का ज्ञान हो रहा है कि कहाँ कहाँ क्या क्या है।
उस मार्ग
जब तक साधना करते रहते हैं उस समय जो ज्ञान होता है वह निधिध्यास ज्ञान कहलाता है। इस प्रकार साधना करते करते जब चौथी अवस्था को भी पार कर जाते हैं तब पूर्ण ज्ञान होता है। वही पूर्ण ज्ञान आत्मज्ञान कहलाता है, वहाँ अनुभव होता है। अब कुछ जानने के लिए बाकी नहीं रह जाता। जब तक हम श्रवण ज्ञान में, मनन ज्ञान में, निधिध्यास ज्ञान में रहते हैं तब तक ज्ञान की पूर्णता नहीं होती। ज्ञान की पूर्णता होती है अनुभव में। इस प्रवचन का अगला भाग अगले प्रवचन पाठ में। महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का यह प्रवचन बिहार राज्यांतर्गत भागलपुर के वेदांत सत्संग भवन में दिनांक तीन पाँच उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी को प्रातःकालीन सत्संग के सुअवसर पर हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।